नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। रुपौली उपचुनाव लगातार दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है, जहां तेरह उम्मीदवार थे, अब सिर्फ बारह उम्मीदवार बचे हैं। और ये एक झटका किसको लगा इस खबर में हम आपको बताएंगे, लेकिन आपको बता दें ये मुकाबला दिलचस्प इसलिए भी है क्योंकि कहीं ना कहीं ये वर्चस्व की लड़ाई है, जहां एक तरफ तेजस्वी यादव ने फिर से बीमा भारती को उपचुनाव का टिकट दिया, तो दूसरी तरफ पप्पू यादव ने सीधे तौर पे कह दिया कि हम किसी को सपोर्ट नहीं करेंगे। अगर बिहार लोकसभा चुनाव की बात करें तो आपको याद होगा कि पूर्णिया की सीट पर किस तरीके से बीमा भारती और दूसरी तरफ पप्पू यादव आमने सामने थे और इस बीच तेजस्वी यादव ने सीधे कह दिया था या तो आप इंडिया को वोट दीजिए या तो एनडीए को वोट दीजिए। जहां ये दोनों की लड़ाई थी, अब ये लड़ाई आगे बढ़ते हुए नजर आ रही है। बीमा भारती इस बार रुपौली उपचुनाव की कैंडिडेट तो है, लेकिन कहीं ना कहीं पप्पू यादव भी इनका पैर खींचने से पीछे नहीं हट रहे। हालांकि ये बात तो दूसरी है, लेकिन आपको वो नाम बताने जा रहे हैं जिनका पर्चा जो है वो रद्द हो चुका है। ऐसे तो तेरह उम्मीदवार चुनावी मैदान में थे उपचुनाव के, लेकिन अब नीलम सिंह का पर्चा रद्द कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि उन्होंने अच्छे से अपना फॉर्म भरा नहीं था, सबमिट नहीं किया था, जिसके कारण उनका पर्चा रद्द हो चुका है। ये मुकाबला दिलचस्प इसलिए भी है क्योंकि इस बार निर्दलीय प्रत्याशियों ने ताबड़तोड़ नॉमिनेशन किया है। आपको बता दें इन तेरह नॉमिनेशन में से आ, बहुत सारे नॉमिनेशन ऐसे हैं जो कि निर्दलीय प्रत्याशी ने किया है। और जो shankar singh की बात हो रही है, उन्होंने भी निर्दलीय ही अपना पर्चा भरा है और ये मुकाबला तीन लोगों के बीच सिमट के रह गया है, जहां एक तरफ जेडीयू के kaladhar mandal हैं तो दूसरी तरफ बीमा भारती और shankar singh, और ये तीनों का मुकाबला जो है वो दिलचस्प होता हुआ नज़र तो ज़रूर आ रहा है, लेकिन इसी बीच जब एक उम्मीदवार इस रेस से बाहर हो गया है, देखना होगा कि क्या कुछ होगा इस रेस में और इस चुनावी मैदान में। क्या बीमा भारती का राजनीतिक जीवन जिस तरीके से रुपौली उपचुनाव पर आधारित है, जेडीयू छोड़ के वो आरजेडी की टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ी थी और अब उपचुनाव लड़ रही है। हालांकि लोकसभा चुनाव में उनको जीत हासिल नहीं हुई थी और निर्दलीय पप्पू यादव वहां से जीत चुके हैं। तो अब सबकी नज़र इस पर भी है कि बीमा भारती का राजनीतिक जीवन आगे क्या कुछ होगा। नीलम सिंह के निकल जाने से कहीं ना कहीं यह मुकाबला और दिलचस्प हो गया, क्योंकि जब निर्दलीय shankar singh की अगर हम बात करें तो ज़मीनी स्तर पे उनकी पकड़ बहुत है और उनकी पत्नी ने भी ये कहा था कि पप्पू यादव जिस तरीके से निर्दलीय लड़े थे उस तरीके से हम भी लड़ रहे हैं और कहीं ना कहीं वो भी सपोर्ट चाहती थी, लेकिन पप्पू यादव ने सीधे तौर पे कह दिया है, क्योंकि आपको बता दें ये पूरा माहौल जो rupauli उपचुनाव का है काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। shankar singh के नाम के दो कैंडिडेट है और लोगों को कहीं ना कहीं ये भी सोचना होगा कि किस shankar singh को वो अपना वोट दे रहे हैं। कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि डमी कैंडिडेट भी हो सकता है और ये कहीं ना कहीं फंसाने की चाल होगी। अब देखना होगा नीलम सिंह के निकलने के बाद ये मुकाबला किस तरीके से रुख लेता है। बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।